यूपीएससी ने सिविल परीक्षा 2019 का रिजल्ट जारी किया तो सबकी नजर टिकी थी टॉपर पर, क्योंकि यूपीएससी टॉप करना कोई आसान बात तो है नहीं। अब जब यह सामने आया कि टॉपर कौन है तो उन्हें बधाई देने वालों का तांता लग गया। हरियाणा के सोनीपत के रहने वाले प्रदीप सिंह ने यूपीएससी में टॉप किया तो उन्हें बधाई तो लोग दे रहे थे, लेकिन यहां पर भी एक गलती हो गई जो कि बहुत बड़ी गलती है। परिणाम घोषित होने के बाद सोशल मीडिया पर सफल हुए छात्रों को बधाई देने का सिलसिला शुरू हुआ। एक लड़के की तस्वीर शेयर करते हुए टॉपर प्रदीप सिंह को बधाइयां दी जाने लगी। यह भी कहा जाने लगा कि यूपीएससी टॉपर प्रदीप सिंह के पिता एक पेट्रोल पंप पर काम करते हैं। कुछ news वेबसाइट और सोशल मीडिया यूजर की तरफ से बहुत बड़ी गलती कर दी गई। यूपीएससी के जिस टॉपर को बधाई दी जा रही थी, जो पोस्ट किए जा रहे थे, उसमें तस्वीर किसी और प्रदीप सिंह की लग गई। तस्वीर में दिख रहे व्यक्ति यूपीएससी टॉपर नहीं है, बल्कि दूसरे प्रदीप सिंह हैं, जिन्होंने यूपीएससी सिविल परीक्षा 2019 में 26वां स्थान प्राप्त किया है। दोनों परीक्षार्थियों का नाम एक जैसा होने के कारण ही ये गड़बड़ी हुई। टॉपर के नाम पर जिस प्रदीप सिंह की तस्वीर शेयर हो रही है, उन्होंने खुद ट्विटर पर बताया है कि उनका यूपीएससी में 26वां स्थान है। ये प्रदीप सिंह मध्य प्रदेश के इंदौर के रहने वाले हैं। तो टॉप किया हरियाणा के सोनीपत के रहने वाले प्रदीप सिंह ने, लेकिन जो तस्वीर यूज की गई यूपीएससी टॉपर के नाम को लेकर, वो प्रदीप सिंह इंदौर के रहने वाले हैं और उनका रैंक 26वां है। तो कुल मिलाकर जल्दबाजी में बहुत बड़ी गलती कर दी गई। जिसने एक्चुअल में टॉप किया था उसे बधाई ना मिलकर किसी और की तस्वीर शेयर हुई, तो कुल मिलाकर गड़बड़ी बहुत बड़ी हो गई।